हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, आज के वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे कि जो अप्रेंटिसशिप का Certificate होता है, जब आप अपनी अप्रेंटिसशिप पूरी कर लेते हैं Diploma करने के बाद, तो वो आपको Apprentice Certificate कैसा होता है, क्या किस तरह का दिखता है। और हमारे सामने ये जो अप्रेंटिसशिप का Certificate है, ये हमें हमारे स्टूडेंट हैं जितेंद्र सिंह नागर, उन्होंने भेजा है। उन्होंने लार्सन एंड टुब्रो यानी कि lnt से जो है वो अपना प्रोबेशन, वो अपना जो अप्रेंटिसशिप है कंप्लीट करी है और तब उसके रेफरेंस में उन्हें ये Certificate मिला है। तो जिस जैसे ही Certificate मिला इन्होंने हमारे पास भेजा और हम आप सबके लिए अब ये लेकर आए हैं सामने। सबसे ऊपर देख लीजिए, यहाँ पे अनुबंध पंजीकरण संख्या होती है और ये अनुबंध पंजीकरण संख्या जो है वो क्या होती है, तो वो एक अलग ही नंबर होता है, उससे आपको कोई अभी मतलब नहीं है खैर। और अगर हम बात करें तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में नामांकन संख्या होती है, ये भी अप्रेंटिसशिप बोर्ड के अंदर की नामांकन संख्या है। इसका आपके बोर्ड की नामांकन संख्या, जो बीटीयूपी की नामांकन संख्या है, उससे कोई खास मतलब नहीं होता है। जो आपका वहाँ पे रजिस्ट्रेशन होगा नेट स्वेट्स के थ्रू, उससे नंबर होता है, वो मैंने हाइड कर दिए हैं। यहाँ पर देखिए बीच में जो है वो भारत सरकार लिखा हुआ है, राष्ट्रीय shikshuta prashikshan Yojana, National Apprenticeship Training scheme, जिसका कि short form N A T S NATS करके बोला जाता है। Ministry of education M O E के अंतर्गत आता है। ये प्रवीणता प्रमाण पत्र यानी कि Certificate ऑफ प्रोफिशिएंसी बोला जाता है। यहाँ पर देखिए NATS का लोगो भी लगा है। <clears throat> ये प्रमाणित किया जाता है कि श्री जितेंद्र सिंह नागर, ये इनका नाम लिखा हुआ है, पुत्र श्री श्रीमती तो नाम लिखा हुआ है, वो मैंने हाइड कर दिया है। तकनीशियन, टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप जो है वो आ, करी है इन्होंने, act 1961 amended in 1973 at Larsen and Toubro Limited Mumbai. तो lnt से जो है वो करा है इन्होंने। तो यही देखिए, अब ये Certificate ये इसको कहीं भी लगाएँगे तो इस Certificate की एक वैल्यू है, उसको लोग समझेंगे कि हाँ ये एक बहुत अच्छी कंपनी से किया गया है। तो ऐसे Certificate की वैल्यू जो है और भी बढ़ जाती है। मैं किसी को कम ज़्यादा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये है कि फ़र्क तो पड़ता ही है खैर। तो दिनांक 26 सितंबर 2022 से और 25 सितंबर 2023 तक ये एक साल का इन्होंने जो है वो यहाँ से कंप्लीट किया है। और अगर बात करें तो 2022 के ही पास आउट थे ये, उसी में इन्होंने क्वालिफाई कर लिया था, बिना कोई समय गंवाए ये lnt में चले गए थे। और मैकेनिकल इंजीनियरिंग प्रोडक्शन से प्राप्त किया इन्होंने प्रशिक्षण, और इनका जो प्रगति और निष्पादन है उसको अति उत्तम निर्धारित किया गया है। ये पैरामीटर होते हैं कि आपका कार्य व्यवहार और कार्य कुशलता अप्रेंटिसशिप के दौरान कैसी रही, ये बहुत ज़रूरी होती है। जब आप किसी दूसरी कंपनी में अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर ये चीज़ आपकी देखी जाती है कि अप्रेंटिसशिप के दौरान जो है आपका बिहेवियर या आपका इस तरह से व्यवहार वगैरह और कार्यकुशलता किस तरह की रही, यही डिसाइड करता है कि आपको अगली कंपनी में क्या सैलरी मिलेगी, क्या आपको लिया जाएगा, नहीं लिया जाएगा। इंटरव्यू तो मायने रखता ही है, लेकिन ये चीज़ भी जो है वो जो मायने रखती है।
अब इसका दूसरा पेज भी देख लेते हैं। तो नीचे देखिए यहाँ पे shikshuta प्रशिक्षण बोर्ड पश्चिमी क्षेत्र, उनके साइन वाइन है यहाँ पे, और 18 दिसंबर 2023 की डेट पड़ी है। कौशल मूल्यांकन प्रमाण पत्र, ये स्किल असेसमेंट शीट है जिसमें कि इनके बारे में जानकारी दी गई है। पार्ट ए जो है वो सामान्य जानकारी इसमें है कि ये कौन है और कहाँ से किया है, तो वो सारा तो वही लिखा है, इनका नाम लिखा है, lnt लिखा हुआ है, मैकेनिकल इंजीनियर। अब पार्ट बी यहाँ पे आ गया, एक से दस में अंक दिए गए हैं इन्हें कि पहला जैसे है सामान्य विशेषताओं में संवाद कौशल क्या था इनका, कम्युनिकेशन स्किल क्या था, तो उस हिसाब से ये नंबर दिए हैं। नेतृत्व कौशल, लीडरशिप क्वालिटी क्या थी, बहुकारण कौशल ये क्या था, समय प्रबंध कौशल, टाइम मैनेजमेंट कैसा था, एनालिटिकल स्किल कैसी थी, पॉजिटिव एटीट्यूड रहता था या नहीं रहता था, तो उस हिसाब से ये जो है वो दिए गए हैं नंबर। फिर तकनीकी कौशल, टेक्निकल में दिए गए हैं नंबर यहाँ पे। तो यहाँ पर जो है वो देख लीजिए विशेषज्ञता का स्तर और विशेषज्ञता का क्षेत्र, T S one, T S one में ये हो गया आपका IT software, इसमें नौ नंबर है। T S two I T hardware, इसमें आठ है, डिज़ाइन में नौ नंबर है। ऊपर देखिए सब नौ आठ नौ आठ नौ आठ नंबर दिए हैं। और <coughs> नंबर्स का मतलब क्या है तो वो यहाँ पर अगर देखें आप तो बहुत ख़राब ख़राब इस तरह से ऐसे करके करके तो इनको आठ नौ वगैरह मिले हैं, यानी कि बहुत अच्छा और उत्कृष्ट इस तरह से ये मिलता जैसे दस तो सर्वोत्तम माना जाता है। तो इसमें जो है वो ये नीचे लिखा भी है, थ्री या उससे अधिक कौशल के पैमाने पर कम से कम तीन अंक प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को सफल माना जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि अब अगर अप्रेंटिसशिप में आपको एक या दो या ये इस तरह जीरो मिला बहुत खराब, और ये इस तरह से मिल गए एक बहुत खराब, खराब दो और औसत से कम तीन, ठीक है ना, तो तीन अंक जो है वो प्राप्त अगर हो गया आपको तो फिर सफल माना जाएगा कि हाँ अप्रेंटिसशिप कंप्लीट हो गई। अगर एक दो आया तो फिर वो नहीं अच्छा माना जाएगा, और बाकी आगे जितना आ जाए वो आपके ऊपर होता है। तो ठीक है ना, तो ये नीचे फिर अठारह दिसंबर फिर वही डेट और साइन वगैरह है। तो इस तरह का आपका जो है वो अप्रेंटिसशिप का Certificate होता है। तो सभी जो है बच्चे फर्स्ट ईयर में हो या सेकेंड ईयर में हो या फाइनल में हो, वो देख लें इस चीज़ को और शेयर कर दें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और भी बच्चे देख लें कि अप्रेंटिसशिप में क्या कैसे करना चाहिए, क्या आपका व्यवहार रहेगा, ताकि इस तरह से आप अच्छा स्कोर पा सकें और फिर किसी और कंपनी या उसी कंपनी में आपको आसानी से जो है वो एब्जॉर्ब किया जा सके। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।